मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम की जानकारी आप जानना चाहते हैं, हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। दिल्ली, यूपी समेत इन राज्यों में होगी बारिश, जाने आपके राज्य के कैसा रहेगा मौसम का हाल। आपको बता दें, देश के कई राज्यों में मौसम का मिजाज अलग अलग बना हुआ है। कहीं बारिश तो कहीं बर्फबारी और कहीं हल्की ठंड ने दस्तक दे दी है। इसी बीच मौसम विभाग ने देश के कुछ राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। देश के कई उत्तर पूर्वी हिस्से में और दक्षिण में पहले से ही बारिश का दौर जारी है। वहीं पहाड़ों पर बर्फबारी होने लगी है। इसके साथ ही मानसून की भी विदाई होने लगी है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा, राजस्थान और महाराष्ट्र समेत देश के अन्य राज्यों में अगले दो से तीन दिनों तक दक्षिण पश्चिम मानसून विदा हो जाएगा। वहीं दिल्ली, हरियाणा और पंजाब में मानसून पहले ही जा चुका है। इन राज्यों में बारिश की संभावना जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश से गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। इसी दौरान उप हिमालय पश्चिम बंगाल और सिक्किम में भी बारिश होगी। उधर दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, तमिलनाडु, पुदुच्चेरी और कराईकल के अलग अलग स्थानों पर बिजली गिरने के साथ गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। आईएमडी का कहना है कि मंगलवार को हिमालय पश्चिम बंगाल, सिक्किम, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी, कराईकल, केरल और माहे के अलग अलग जगहों और स्थानों पर बारिश होने की संभावना है। इस दौरान यहाँ बिजली भी गिर सकती है। वहीं ग्यारह अक्टूबर को भी दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी और कराईकल में बिजली गिरने और तूफान की संभावना बनी हुई है। हरियाणा में मौसम लगातार करवट ले रहा है। एक तरफ जहां मानसून की विदाई के बाद अब पिछले काफी दिनों से प्रदेश का मौसम साफ बना हुआ है, वहीं अब मौसम विभाग ने आज से रात में फिर से मौसम बदलने के संकेत जताए हैं। मौसम विभाग के माने तो पश्चिमी विक्षोभ की वजह से 10 अक्टूबर को रात को मौसम परिवर्तन दिखाई देगा। वहीं 12 अक्टूबर को हरियाणा के सभी जिलों में बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार हरियाणा के तापमान में अगले सात दिन तक कोई और बदलाव नहीं होने की आशंका है। वहीं सुबह और रात के तापमान में लगातार गिरावट देखी जा रही है। प्रदेश के महेंद्रगढ़ जिले में रातें अब तक सबसे ठंडी रिकॉर्ड की गई हैं। यहाँ पर रात का तापमान गिरकर सत्रह डिग्री तक पहुंच गया है। मौसम विभाग के अनुसार हरियाणा में रात के तापमान में अभी हल्की गिरावट और होने की संभावना है। पश्चिमी विक्षोभ की वजह से 10 अक्टूबर को मौसम में बदलाव होगा। वहीं कहीं कहीं बूंदाबांदी तो कहीं हल्की बारिश होने की संभावना है। इसके बाद 11 से 13 अक्टूबर तक बारिश की संभावना नहीं ले, लेकिन उत्तर पश्चिमी हवाएं चलने के साथ रात के तापमान में गिरावट होने और मौसम शुष्क रहने की संभावना है। देश भर में मौसम ने एक बार फिर करवट लेना शुरू कर दिया है। जहां एक और उत्तर भारत के राज्यों में सुबह और शाम के तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है, वहीं पूर्वोत्तर में बाढ़ का कहर देखने को मिल रहा है। हालांकि मौसम विभाग ने माने तो अभी ठंड ने दस्तक तो दे दी है, लेकिन इसका असर उन्हीं राज्यों में देखने को मिल रहा है जहां बारिश होने की आशंका जताई जा रही है या जहां बारिश हो रही है। बाकी राज्यों में अक्टूबर सामान्य से गर्मी रहने वाली है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।